हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रेयांश भाटिया और आप देख रहे हो Banthiya's Training and Consultancy. और क्या आपको इस तरीके से स्टिकी नोट्स लगते हैं या फिर इस तरीके से रेडीमेड आपको एक फॉर्मेट मिलना चाहिए या फिर इंक टू शेप आपको करते आना चाहिए या इंक टू टेबल भी आप कर सकते हो इस तरीके से, या फिर आपको कुछ ड्रॉ करके बताना है और आपको एक स्केल लगती है, या फिर इस तरीके से आपको टेबल्स बनाने हैं, मतलब ही चार्ट्स बनाने हैं टास्क के या फिर फॉलोअप के, और इसे कोलैबोरेट भी करना है, या फिर इस तरीके से रेडीमेड आपको एक लेआउट मिल जाता है जहां पर आप फिल करके पढ़ा सकते हो। इतने सब बेहतरीन फीचर वाला एक ऐप है दोस्तों जिस पे आप लिख सकते हो, पीडीएफ इंसर्ट कर सकते हो, पीपीटी इंसर्ट कर सकते हो, वर्ड फाइल इंसर्ट कर सकते हो, या फिर पेन टैबलेट से आपके लिख सकते हो। और ये सारे फीचर्स जो मैंने आपको अभी बताए ये सारे भी यूज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट का डिफॉल्ट Whiteboard एक आता है। अगर आपका विंडोज 10 है तो आप ये ऐप इंस्टॉल कर सकते हो या फिर ऑनलाइन भी इसे यूज कर सकते हो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स में। बट मैं यहाँ पर इस ऐप को इंस्टॉल करके फिर हम देखने वाले हैं किस तरीके से करना है। तो देखिए, ये विंडोज के लिए भी है और आईओएस के लिए भी है दोस्तों। और जैसा ही आप गेट Whiteboard फॉर विंडोज पे क्लिक करोगे वैसा ही देखिए यहाँ पर ये इस तरीके का एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर गेट आपको क्लिक करना है। जैसा ही आप गेट क्लिक करोगे वैसा ही आपका माइक्रोसॉफ्ट का स्टोर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से जैसा कि आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इसे लॉन्च। देखिए दोस्तों, ये लोड हो रहा है अभी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये वेलकम टू Whiteboard बता रहा है। यहाँ पर मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ। मैं भी आपके साथ में ही पहली बार इसे ओपन कर रहा हूं दोस्तों। तो माइक्रोसॉफ्ट रिस्पेक्ट्स योर प्राइवेसी, ठीक है। नेक्स्ट पॉलिसी है इनकी पूरी बता रहा है ये लोग। डायग्नोस्टिक्स मुझे सेंड नहीं करने हैं इसलिए मैंने नो डोंट सेंड डायग्नोस्टिक्स कर दिया है, इसको कर दिया है एग्री। लेट्स गो पे मैंने क्लिक कर दिया है। तो अब देखिए यहाँ पर ये Whiteboard हमारा ओपन हो गया है दोस्तों। अब यहाँ पर लिटरली ये Whiteboard है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो कि लेफ्ट साइड में आप पीछे जा सकते हो, मतलब ही आप जहां पर सेव कर लेते हो तो वैसा माय Whiteboard यहाँ पर आपको दिखेंगे। अब देखिए इस तरीके से। तो राइट नाउ आपने कोई भी Whiteboard क्रिएटेड नहीं है इसलिए अनटाइटल्ड पे डायरेक्टली वो लेके गया हमें। उसके बाद यहाँ से आप शेयरिंग कर सकते हो। शेयरिंग के बारे में थोड़ी देर के बाद देखेंगे। अब यहाँ पर मैंने लॉगिन किया हुआ है इसलिए लॉगिन करके दिख रहा है। अब यहाँ पर देखिए सेटिंग्स मेनू जो आपको यहाँ पर ऊपर नजर आ रहा है, इस पर क्लिक करके देखते हैं क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। तो यहाँ पर देखिए एक्टिव पेन अभी कोई भी नहीं है। इंक टू शेप यहाँ पर हमें चाहिए क्या, तो हाँ ठीक है कर लेते हैं इसको ऑन। इंक टू टेबल भी हमें ऑन कर लेना है। ऑब्जेक्ट स्नैपिंग भी यहाँ पर हम कर सकते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, एक तो आपको पीएनजी में आप एक्सपोर्ट कर सकते हो या एसवीजी फाइल में आप कर सकते हो। फॉर्मेट बैकग्राउंड यहाँ से आप कर सकते हो। देखिए यहाँ पे फॉर्मेट बैकग्राउंड पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ वैसे ही देखिए मुझे बैकग्राउंड कलर्स के लिए ऑप्शन दे रहा है वो, और उसके बाद यहाँ पर ग्रिड या फिर बाकी टाइप की चीज़ों के लिए भी ये काफ़ी सारे ऑप्शंस मुझे यहाँ पर देता है। अभी के लिए मैं डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ इसे। उसके बाद tool bar location, tool bar आपका आपको कहाँ पर चाहिए ये आप यहाँ से कर सकते हो। क्लियर कैनवस मतलब ही आपने जो कुछ भी काम किया होगा आप एक साथ इसको क्लियर यहाँ से कर सकते हो। तो एक्सेसिबिलिटी चेक्स यहाँ से आप ले सकते हो या इस तरीके की चीज़ें यहाँ से आपको मिलेगी। अब यहाँ पर मैं इसको सेटिंग्स को कर देता हूँ क्लोज। अब चलते हैं इसको किस तरीके से हम यूज कर सकते हैं ये देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, जैसा ही मैंने मेरा पेन नजदीक लाया वैसा ही यहाँ पर पेन ओपन हो गया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहला ऑप्शन पेन वाला है, तो यहाँ से आपको सारे पेन मिल जाएंगे। दूसरा ऑप्शन है कि आप इमेज यहाँ पर ऐड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप स्टिकी नोट्स ऐड कर सकते हो। इंसर्ट मेनू यहाँ से आपको मिलता है, इंसर्ट मेनू के बारे में थोड़ी देर के बाद देखेंगे हम लोग। फिर अंडू और रिडू करने आपको मिलता है। तो चलिए अब सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पेन ऑप्शंस क्या-क्या अवेलेबल है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप, सबसे पहला पेन मतलब पेन्स में कुछ कलर्स आपको मिलते हैं। यहाँ पर गैलेक्सी पेन है, रेनबो पेन है, ग्रीन पेन है, ब्लू पेन है, रेड पेन है और ब्लैक पेन है। उसके बाद आप यहाँ पर हाईलाइटर मिलता है, इरेजर मिलता है, स्केल मिलती है दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद लार्सो सेलेक्ट टूल भी मिलता है, इंसर्ट मेनू यहाँ पर वापस से आपको मिलता है। अब यहाँ पर मान लीजिए अभी मैं रेड पेन लेता हूँ, तो यहाँ से देखिए दोस्तों मैं मेरे पेन की थिकनेस भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पर इस डॉट पे क्लिक करके कलर भी चेंज कर सकता हूँ। अभी के लिए मुझे रेड इतना ही रखना है। अब मान लीजिए मैं कुछ यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ। मान लीजिए अब मुझे एक सर्कल ड्रॉ करना है, तो सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिया। अब देखिए मैंने इंक टू शेप यहाँ पर ऑलरेडी सेलेक्ट किया था आपके साथ ही यहाँ पर, तो इसके वजह से इंक टू शेप यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये हो गया है। अब यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, आइडिया जनरेट करनी है हमें, ठीक है। मान लीजिए आइडिया जनरेट करनी है, वापस से मैं ये ब्लू वाला पेन ले लेता हूँ और इसे एरो दे देता हूँ इस तरीके से, तो ये एक हो गया। उसके बाद अब वापस से मैं ब्लैक पेन लेता हूँ और यहाँ पर एक टेबल ड्रॉ कर लेते हैं। और ये टेबल ड्रॉ करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ से मैं रेन गैलेक्सी पेन से यहाँ पर मैं कुछ लिखता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ऐसा कुछ लिख देता हूँ, ऐसा कुछ लिख देता हूँ, और यहाँ पर वापस से नीचे और कोई कंटेंट हमें फिल करना है। तो देखिए ऑटोमेटिकली टेबल का साइज भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। उसके बाद वापस से मैं मान लीजिए वापस से यहाँ पर रेड पेन लेता हूँ, रेड पेन लेकर के यहाँ पर वापस से एक एरो बना देता हूँ। यहाँ पर अब मुझे कुछ ड्रॉ करना है, तो चलिए मैंने ले ली मेरी स्केल।
अब यहाँ पर आप डिफ़ॉल्ट में देख सकते हो दोस्तों कि रूलर का 45 डिग्री एंगल पे रूलर हमारा आ गया है। अब यहाँ पर देखिए मैं इसकी पोजीशन यहाँ से सेंटर में क्लिक करके चेंज कर रहा हूँ और यहाँ से मान लीजिए अभी ब्लू चाहिए मुझे, तो यहाँ पर ब्लू लेकर के इस तरीके से मैं लाइन ड्रॉ कर पा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अब मान लीजिए मुझे इसका एंगल चेंज करना है तो वापस से सेंटर में लेके जाना है और आपका माउस का जो स्क्रॉल है दोस्तों उसे आपको कम ज़्यादा करना है। जैसा आप जूम इन जूम आउट करते हो वैसा ही आप यहाँ पर स्क्रॉल चेंज करोगे तो यहाँ पर ये एंगल ऑटोमेटिकली चेंज होता जाएगा। अब देखिए ये हो गया वापस से हॉरिजॉन्टल ऑलमोस्ट, ये हो गया हॉरिजॉन्टल। अब इसकी पोजीशन हम चेंज कर लेंगे और मान लीजिए अब मुझे यहाँ पर सेंटर से एक बनाना है और अभी एक रेड पेन ले लिया मैंने। अब रेड पेन से वापस से इस तरीके से मैंने बना लिया, ठीक है। तो ये हो गया रूलर ऑप्शन। यहाँ से रबर ऑप्शन भी आपको मिलता है, ठीक है। क्लियर कैनवस भी यहाँ से आपको पूरा मिल सकता है और रबर ऑप्शन भी आपको अगर चाहिए तो देखिए इस तरीके से मैं ये रब कर पा रहा हूँ। उसके बाद चलिए मैं रूलर को वापस डिसेलेक्ट कर लेता हूँ सो दैट वो निकल जाएगा वहाँ से। और उसके बाद वापस मान लीजिए मैं ये रेनबो पेन यूज़ करके वापस से एक एरो बनाता हूँ और यहाँ पर ग्रीन पेन से मान लीजिए कुछ लिख लेता हूँ या कुछ ड्रॉ कर लेते हैं वापस से। एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लिया, उसके बीच में एक सर्कल ड्रॉ कर लिया। तो इस तरीके के सारे शेप्स भी आप आराम से ड्रॉ कर सकते हो। वापस से ब्लू पेन लेकर के मैं ये कंप्लीट कर लेता हूँ। तो यहाँ से देखिए दोस्तों इस तरीके से आप ये सारे फीचर्स यूज कर सकते हो। अब यहाँ से आप ये जो व्हाइट बोर्ड है दोस्तों इसके ऊपर जा कर के इसको जूम आउट कर सकते हो या जूम इन कर सकते हो दोस्तों। देखिए आपको इस तरीके से नजर आ रहा है, ठीक है। तो ये आपको अनलिमिटेड मिलेगा, ये पूरा का पूरा आपका जो बोर्ड है वो। उसके बाद यहाँ पे जैसा ही आप लार्सो टूल लेते हो वैसा मान लीजिए अब मैं कुछ सेलेक्ट कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये एरो मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है। तो ये एरो को मैं यहाँ से मूव कर सकता हूँ, साइज बड़ी कर सकता हूँ, रोटेट कर सकता हूँ। तो देखिए यहाँ से मैं इसका कलर चेंज कर सकता हूँ, इसे कॉपी कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ और मोर ऑप्शंस में कट या फिर अल्ट टेक्स्ट भी कर सकता हूँ। तो इस तरीके से लार्सो टूल आपको काम आएगा बहुत ज़्यादा। चलिए अब चलते हैं आखिरी ऑप्शन में, इंसर्ट मेनू में। इंसर्ट मेनू में देखिए आप पेस्ट कर सकते हो, इमेज इंसर्ट कर सकते हो, टेक्स्ट इंसर्ट कर सकते हो। टेक्स्ट इंसर्ट मान लीजिए अब मैंने टेक्स्ट पे क्लिक किया, देखिए टेक्स्ट आ गया है यहाँ पर। अब मैं यहाँ पर बीच में लिखता हूँ कि मान लीजिए अभी अपना डेमो है तो इसीलिए मैंने डेमो लिख लिया। डेमो लिख करके अब ये जो टैब दिया हुआ है इसका मैं साइज चेंज कर सकता हूँ। अब देखिए मैं इसको इस तरीके से बड़ा या छोटा भी बड़े ही आराम से कर सकता हूँ।
उतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ से अगर मुझे टेक्स्ट एडिट करना है तो ये ऑप्शन भी मिल जाता है। उसके बाद अगर मुझे लाइक करना है, मान लीजिए अब आप इसको कोलैबोरेशन में कर रहे हो, मतलब ये आप ये शेयर करके काम कर रहे हो, तो आप लाइक भी कर सकते हो। तो देखिए ऑटोमेटिकली वन लाइक यहाँ पर नजर आ रहा है। उसके बाद टेक्स्ट कलर पिकर भी यहाँ पर आपको मिलता है। जैसा अभी मुझे मान लीजिए अगर येलो रखना है तो मैं येलो रख सकता हूँ, या फिर यहाँ से मैं इसे ब्लैक भी रख सकता हूँ। कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, और मोर ऑप्शंस में भी वापस से कट और अल्ट टेक्स्ट आपको मिलेगा। तो इस तरीके के सारे ऑप्शंस यहाँ से आपको मिल जाते हैं दोस्तों। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है दोस्तों, यहाँ पर आप टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पर एक नोट भी ऐड कर सकते हो। अब नोट किस तरीके की दोस्तों, तो देखिए ये नोट पैड आ गया आपका। नोट पैड में आप देखिए यहाँ पर ये वॉइस इनपुट भी दे रहा है। वॉइस इनपुट अभी मुझे नहीं चाहिए तो मैं करता हूँ क्लोज, और अभी ये नोट पैड में मैं कुछ लिख लेता हूँ, जैसा ये सैंपल नोट है तो सैंपल नोट मैंने लिख लिया। उसके बाद देखिए अब सैंपल नोट पे मैंने क्लिक कर दिया। अब क्लिक करके इसको पकड़ करके मैं कहीं पर भी पोजीशंस चेंज कर सकता हूं। और जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों कि ऑटोमेटिकली ये ग्रिड लाइंस मुझे दे रहा है दोस्तों। तो ये भी बहुत अच्छा फीचर है इसका कि ग्रिड लाइंस आपको ऑटोमेटिकली मिलती है यहाँ पर। ठीक है, मान लीजिए अब मुझे ये रखना है। अब यहाँ से मैं मेरे स्टिकी नोट्स का कलर चेंज कर सकता हूँ, मान लीजिए पिंक कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर भी लाइक कर सकता हूँ, टेक्स्ट चेंज कर सकता हूँ। तो इस तरीके की काफ़ी सारी चीज़ें कर सकता हूँ यहाँ पर, या फिर इसका साइज़ बढ़ाता हूँ और उसको रोटेट कर सकता हूँ। तो ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर भी नज़र आते हैं, मिलते हैं। अब चलिए वापस से प्लस में चलते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, नोट ग्रिड जो है, नोट ग्रिड भी आप यहाँ पर ले सकते हो इस तरीके का। तो यहाँ से क्या होगा कि आपको अगर मान लीजिए कोई हेडिंग बनानी है तो यहाँ से देखिए मैं इसको मूव कर देता हूँ। और यहाँ पर देखिए अब मान लीजिए मैं नोट ग्रिड का यहाँ पर टाइटल चेंज करना चाहता हूँ, क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन करने के बाद हर नोट में मैं यहाँ पर नोट ऐड कर सकता हूँ, इसके कलर्स चेंज कर सकता हूँ। और यहाँ से देखिए sample note one, sample note two, sample note three मैंने कर तो दिया है। उसके बाद यहाँ से मैं इनके बैकग्राउंड्स भी बड़े ही आराम से चेंज कर पा रहा हूँ। सो that क्या होगा कि ये जो है बहुत सुंदर लगेगा। और यहाँ से आप एडिशनल नोट्स भी ऐड कर सकते हो यहाँ पर ऐड नोट्स करके, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा फीचर है, बहुत अच्छा फीचर है। उसके बाद आप मान लीजिए लिस्ट आपको दिखानी है आप, तो वो लिस्ट भी आप आपके स्टूडेंट्स को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो दोस्तों। जैसा कि मैं यहाँ पर टास्क लिस्ट है ये, तो यहाँ पर मान लीजिए अब मैं टास्क लिस्ट के जगह पर की पॉइंट्स लिख देता हूँ। की पॉइंट्स करने के बाद यहाँ पर मान लीजिए पॉइंट वन, और इस तरीके से मैं यहाँ पर एक पूरा का पूरा टेबल क्रिएट कर सकता हूँ। ठीक है, पॉइंट थ्री। और यहाँ से आप लाइक भी कर सकते हो दोस्तों, अगर लाइक मतलब कोलैबोरेट जब आप करते हो तब आप इस तरीके से लाइक्स भी दे सकते हो। तो ये इस तरीके से की पॉइंट का भी आपको या फिर इस तरीके से आपको टास्क बार भी मिल जाता है, लिस्ट भी मिल जाती है। फॉलोअप लिस्ट भी सिमिलर है दोस्तों। फॉलोअप लिस्ट में सिर्फ यहाँ पर असाइंड टू करके एक आता है कि आपने ये टास्क किसको असाइन की है, तो ये असाइन टू ये एडिशनल फीचर मिलता है इसमें, बाकी ये सिमिलर है इस, इस ये इसके टेबल के ही, तो मैं इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करता हूं अभी। उसके बाद टेम्पलेट्स, ये सबसे बढ़िया फीचर है दोस्तों इसका। टेम्पलेट्स में मैं क्लिक करता हूं, अब देखिए आपको कौन-कौन से टेम्पलेट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए आपको मिलते हैं, कनबान मिलता है, उसके बाद रेट्रोस्पेक्टिव मिलता है, इफेक्टिव मीटिंग मिलता है, स्वाट एनालिसिस के लिए मिलता है। अब मान लीजिए स्वाट एनालिसिस के लिए मैं यहाँ पर ये सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो ऑटोमेटिकली ये पूरा का पूरा टेम्पलेट जो स्वाट एनालिसिस का है देखिए ये ओपन हो गया है। अब यहाँ पर गोल्स यहाँ पर आप लिख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर स्वाट एनालिसिस में हर आइटम में स्ट्रेंथ्स में आपको लिख-, लिखना है, वीकनेस में लिखना है, अपॉर्चुनिटी में लिखना है और थ्रेट्स में लिखना है। तो इस तरीके से आप आपका ये पूरा स्वाट एनालिसिस बड़े ही अच्छे से क्रिएट कर सकते हो और इसकी पोजीशन भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, आपके वर्कशीट में कहीं पर भी डाल सकते हो। मान लीजिए अभी मैं मेरे व्हाइट बोर्ड पे थोड़ा नीचे ले लेता हूँ इसको, तो इस तरीके के रेडीमेड जो है आपको मिल जाते हैं ये चीजें। तो ये भी एक बहुत बेहतरीन फीचर है दोस्तों इस चीज का। उसके बाद यहाँ से आप इमेजेस डायरेक्टली ऑनलाइन मतलब बिंग यूज कर निकाल सकते हो या फिर कैमरे से ले सकते हो। यहाँ पर आप पीडीएफ फाइल आपकी इंसर्ट कर सकते हो, पावर पॉइंट डॉक्यूमेंट इंसर्ट कर सकते हो और वर्ड डॉक्यूमेंट भी इंसर्ट कर सकते हो, सो that पढ़ाने के लिए आपको और भी आसानी हो। ठीक है, तो ये हो गया बेसिक इसका पूरा का पूरा दोस्तों। अब यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कोलैबोरेट किस तरीके से करें। मतलब मान लीजिए अगर आपने असाइनमेंट क्रिएट की है तो असाइनमेंट किस तरीके से शेयर करें, तो इनवाइट समवन करना है यहाँ पर और उसके बाद वेब शेयरिंग लिंक यहाँ पर ऑन कर देनी है। अब मान लीजिए आप जूम पे मीटिंग ले रहे हो या फिर आप स्काइप पे मीटिंग ले रहे हो या किसी दूसरे ऐप पे, वहां पर आपने क्या करना है, सिर्फ वो मीटिंग लेने के वक्त आपने ये जो लिंक आपको मिलती है ये शेयर कर देनी है कॉपी लिंक करके। तो ये जो डॉक्यूमेंट है ये सबको एक्सेसिबल हो जाएगा, एक्सेस कोई भी कर सकेगा इसको, जिनको भी आप ये लिंक शेयर करते हो, और वो इसको एडिट भी कर सकते हैं। तो ये कोलैबोरेशन भी आपको अवेलेबल करवा देता है। अभी के लिए मैं ये लिंक ऑफ कर देता हूँ और इसको करता हूँ क्लोज। तो ये बहुत ही बेहतरीन Whiteboard software है दोस्तों, और आशा करता हूँ कि आपको ये बहुत ज़्यादा यूजफुल आने वाला है, यूज में आने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करेगी। Thank you.